नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Prince Education Point पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिल्ली पुलिस ने आप सभी का यानी कि कांस्टेबल पद के लिए आपका रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, अगर हम बात करें इसकी पोस्ट के बारे में तो इसमें जो पोस्ट रहेंगी सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस पोस्ट आपकी इस बार रहेंगी। तो दोस्तों, हम इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में जानने वाले हैं इसका क्या एलिजिबिलिटी कंडीशन क्राइटेरिया होगा, क्या एज लिमिट होगी, क्या इसका सिलेबस होने वाला है, क्या इसकी सैलरी होती है, टोटल पोस्ट कितनी होंगी, मेल एंड फीमेल दोनों के लिए अलग अलग कितनी पोस्ट रहने वाली है, कौन कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कहाँ कहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, मीन्स इसके बारे में फिजिकल क्राइटेरिया क्या होगा, इसके बारे में मैं आपको कंप्लीट डिटेल बताने वाला हूँ। अगर आप इसके वीडियो को कंप्लीट देख लोगे तो आपका Delhi Police Constable को लेकर कोई भी डाउट आप सभी का नहीं रहेगा। तो दोस्तों, आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट देख सकते हैं। अगर आप लोग कहीं से भी बिलोंग करते हैं, एक बार वीडियो को कंप्लीट देख लो, आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसी तरह की अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल पाए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। जैसा कि दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, दिल्ली पुलिस ने यानी कि एसएससी ने पहले ही अपना कंडक्ट कर दिया था, बता भी दिया था कैलेंडर में कि एक सितंबर को आपकी वैकेंसी आ जाएगी। और जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे भी होंगे कि ठीक है, एक सितंबर है आज के दिन और आज की आपकी वैकेंसी आ चुकी है। ठीक है, ये आप लोग यहाँ पे नोटिफिकेशन देख सकते हैं। मैं इस टाइम ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ फिलहाल। अब हम चलते हैं देखिए नोटिफिकेशन की तरफ। नोटिफिकेशन हमने ऑलरेडी पहले से डाउनलोड कर लिया है, आपको कैसे करना होगा वो मैं आप सभी को बाद में बताऊँगा। ठीक है, अभी आप लोग देख सकते हैं नोटिफिकेशन आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। अपलोड जो किया है वो आज की डेट में ही अपलोड किया है, अभी से एक घंटे पहले आपका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। जी दोस्तों, अगर मैं बात करना चाहूँगा, अगर इसकी देखिए एप्लीकेशन फॉर्म अब से आपके स्टार्ट हो चुके हैं। आज है कितना, एक सितंबर 2023 और इसकी जो लास्ट डेट रहने वाली है वो आपकी 30 सितंबर 2023, यानी कि 30 दिन आप सभी के लिए अप्लाइंग डेट आपकी रहने वाली है। ठीक है, यानी कि 30 सितंबर तक आप लोग अप्लाई करेंगे। दोस्तों मैं आप सभी से बोलना चाहूँगा, लास्ट डेट का बिल्कुल भी वेट ना करें, एक दो दिन में आप लोग अपना फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा। ठीक है भाई, बाकी बात करते हैं, देखिए आप अगर कोई भी दिक्कत हो जाती है फॉर्म में तो उसको करेक्शन भी करना चाहते हैं तो करेक्शन भी कर सकते हैं। वो आप लोग करेक्शन उसका कर पाओगे कितने, तीन तीन अक्टूबर से लेकर चार अक्टूबर के बीच में आप लोग उसका करेक्शन कर पाओगे। अगर आपके एप्लीकेशन फॉर्म में किसी भी तरह की दिक्कत या मिस्टेक हो जाती है तब। एग्जाम डेट के बारे में आप लोग पता है कि पहले से ही आपके एग्जाम डेट जारी कर दिया गया है, लेकिन मैं आपको फिर भी बता रहा हूँ दिसंबर में आप सभी का एग्जाम है। डिपेंड आपके जो वो दे रखी है डेट्स हैं वो आपके डिफरेंट डिफरेंट डेट्स हैं जो कि आपको पहले से पता होंगी। ठीक है, नहीं पता है तो मैं आपको बता दूंगा, बिल्कुल दिक्कत वाली कोई बात नहीं है। आगे बात करते हैं आपको अप्लाई करने के बारे में। देखिए मैं आपको एक वीडियो बना दूंगा कि आपको कैसे फॉर्म अप्लाई करना है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसकी सैलरी के बारे में। तो आपकी मिनिमम सैलरी के बारे में बात करें तो इसकी जो सैलरी वो पे लेवल थर्ड के अकॉर्डिंग आप सभी की सैलरी मिलती है। तो इसमें जो सैलरी मिलने वाली है वो आपकी इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक आपको इसमें सैलरी दी जाएगी। बात करते हैं देखिएगा आपकी इसमें वैकेंसी कितनी है, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी बता देता हूँ। सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सात हज़ार पाँच सौ तैंतालीस पोस्ट, सैंतालीस पोस्ट आप सभी की इसमें रखी गई हैं। बात करें कांस्टेबल मेल के लिए, ठीक है, अगर मैं बात करूँ तो कांस्टेबल मेल के लिए जो पोस्ट रहेंगी वो चार हज़ार चार सौ तिरपन पोस्ट रहेंगी, जिसमें कि कैटेगरी वाइज आप लोग देख सकते हैं यूआर की दो हज़ार सात सौ अड़तालीस पोस्ट हैं, ईडब्ल्यूएस की चार सौ अट्ठासी पोस्ट हैं, ओबीसी की दो सौ अट्ठावन पोस्ट हैं, एससी की आपकी कितनी है सात सौ सत्रह पोस्ट हैं। और अब बात करें एसटी कैटेगरी के दो सौ बयालीस, दो सौ बयालीस पोस्ट हैं। टोटल मेल कैंडिडेट की जो पोस्ट है सभी कैटेगरी को मिला के वो आपकी चार हज़ार चार सौ सत्तावन पोस्ट आप सभी की रहने वाली हैं। बात करते हैं देखिएगा जो कैंडिडेट यहाँ पे मेल एक्स सर्विसमैन वगैरह हो और जो भी अदर कैंडिडेट हैं, उनके लिए भी यहाँ पे देख सकते हैं बैकलॉग में जो होते हैं, उनके लिए भी यहाँ पे वैकेंसी रखी गई है। दो सौ छियासठ वैकेंसी जो कि कैटेगरी वाइज आपको यहाँ पे डिवाइडेड है, इस, इस तरीके से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है भाई। बात आगे करते हैं, देखिएगा सेम कमांडो वगैरह के लिए यहाँ पे भी एक्स सर्विसमैन जो कमांडो होते हैं उनके लिए भी तीन सौ सैंतीस वैकेंसी रखी गई है, कैटेगरी वाइज आप लोग यहाँ पे डिवाइडेड हैं, आपको दिख रही होंगी। बात करते हैं देखिएगा आप फीमेल के लिए, तो फीमेल के लिए दो हज़ार चार सौ इक्यानवे वो वैकेंसी रहेंगी, जिसमें से कि आपका यूआर की जो वैकेंसी रहेंगी वो आपकी एक हज़ार पाँच सौ दो वैकेंसी आपकी यूआर की रहने वाली है। बात करते हैं ई डब्ल्यू एस के लिए, तो ई डब्ल्यू एस के लिए दो सौ छियासठ, दो सौ अड़सठ वैकेंसी है। एस सी के बारे में बात करें एक सौ बयालीस वैकेंसी है आपकी, सॉरी ओ बी सी के लिए एक सौ बयालीस वैकेंसी है फीमेल के लिए, और एस सी के लिए चार सौ उनतीस वैकेंसी है। और अब बात करें एस टी के लिए तो एक सौ पचास वैकेंसी है। टोटल आप लोग कैटेगरी वाइज वैकेंसी यहाँ पे आप लोग देख सकते हो और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आप लोगों को यहाँ पे दिख रही हैं सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस पोस्ट आपकी टोटल है वो पोस्ट, जो कि मैंने आप सभी को अच्छे से बता दिया अभी, ठीक है। और आगे डिटेल बात करते हैं, यहाँ पे टेन परसेंट सीट जो है रिजर्व हैं वो कि आपको पता है एक्स सर्विसमैन वगैरह हैं उनके लिए, ठीक है भाई। बात करते हैं आगे देखिएगा यहाँ पे और क्या क्या मेन मेन पॉइंट्स हैं उनके लिए भी बारे में जान लेते हैं थोड़ा सा। एज लिमिट के बारे में आप सबसे पहले बात जान लेते हैं कि इसका एज लिमिट क्राइटेरिया क्या है और कब से आपकी एज लिमिट काउंट की जाएगी। एज लिमिट जो काउंट की जाएगी वो आपकी एक जुलाई 2023 से आपकी काउंट की जाएगी, मीन्स एक सात दो हज़ार तेईस को मिनिमम आपकी जो एज होनी चाहिए वो 18 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम आपकी 25 साल होनी चाहिए, ठीक है। 18 से 25 साल तक के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं डेट ऑफ बर्थ के बारे में बात करूं तो आपकी डेट ऑफ बर्थ जो है दो जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेके एक जुलाई 2005 के बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप दो कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हो, ठीक है भाई। क्लियर हो गया होगा। आगे बात करते हैं देखिएगा और यहाँ पे क्या है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे बात करते हैं कैटेगरी, अगर मान लो आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो पाँच साल की छूट है, अगर आप लोग ओ बी सी से बिलोंग करते हैं तो तीन साल की इसमें आपको छूट भी दी जाएगी। बाकी सभी रिजेक्शन जो भी कैटेगरी होती है यू आर यानी कि डिपार्टमेंटल वगैरह, उनके लिए अलग से यहाँ पे छूट दी जाती है, तो वो लोग आप अच्छे से जानते ही होंगे, ठीक है। तो दोस्तों आप बात करते हैं आपकी यानी कि एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या इसमें चाहिए उसके बारे में थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं। तो देखिए क्वालिफिकेशन जो है मैं आपको कंप्लीट तरीके से बता देता हूँ। इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो आपकी पास हो जानी चाहिए। कितना जो लास्ट डेट है इसकी तीस सितंबर 2023 तक आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो कंप्लीट हो जानी चाहिए, चाहे आप फाइनल में हैं या फिर जो भी है आप लोग देख सकते हैं। क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, सीनियर सेकेंडरी टेन प्लस टू, यानी इसका मतलब ये होता है कि आपने अपना ट्वेल्थ पास कर लिया है, मतलब आपने ट्वेल्थ क्लास अगर आपने पास कर रखा है, ठीक है, अगर आपने ट्वेल्थ पास कर रखा है तो अब इसमें अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है भाई। बात करते हैं और क्या क्या जो भी चीज़ें हैं वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, और तो कुछ नहीं है यहाँ पे। मेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे बताया गया है कि ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए मोटर व्हीकल का, और यहाँ पे देख सकते हैं learning licence is not applicable. देखिए इस तरीके से यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे इस लाइनिंग में, ठीक है। यहाँ पे क्लियर तरीके से दे रखा है male candidate must possess a valid driving licence for L M V, ठीक है, मोटर व्हीकल यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग।
motorcycle और कार, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है as on the date of P E and M T, यानी कि इस डेट तक आपका यानी कि फिजिकल और जो आपका आगे प्रोसेस होगा उसके लिए, उसके लिए, ठीक है। यहाँ पे बताया गया learner licence is not applicable, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना होगा। वो candidates who are not occupied education qualifications as on the, यानी कि जो आपकी डेट दे रखी है उससे पहले अगर आपकी क्वालिफिकेशंस कंप्लीट है तीस सितंबर से पहले, तभी आप इसमें अपनी एप्लीकेबल होंगे, कोई कोई दिक्कत नहीं आएगी, तभी आप लोग इसमें सेलेक्ट होंगे। अगर इसके बाद की आपकी क्वालिफिकेशन है, मतलब आपने ट्वेल्थ तीस सितंबर के बाद में हो रहा है आपका, तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाओगे, करोगे भी तो दिक्कत होगी आपको आगे जाके, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे बता रखा है, अच्छे से पढ़ लीजिएगा इस लाइन को, ठीक है भाई। और मेन मेन पॉइंट है, देखिए यहाँ पे एनसीसी का बेनिफिट आप सभी के लिए मिलने वाला है, तो बेनिफिट क्या मिलेगा एनसीसी का वो भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है एनसीसी का तो आपको पाँच परसेंट यहाँ पे नंबर दिए जाएंगे। जो भी आपके पाँच परसेंट मतलब सौ नंबर हैं आप लोग जानते हैं, तो पाँच परसेंट पे कितनी सिंपल सी बात है, सीधे पाँच नंबर हो गए अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट हो। अगर आपके पास बी सर्टिफिकेट है तो आपको तीन नंबर दिए जाएंगे, ठीक है भाई। और अगर आपके पास ए सर्टिफिकेट है तो आपको दो नंबर दिए जाएंगे। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, दो परसेंट यानी कि दो नंबर आप लोग समझ लीजिएगा, क्योंकि सौ नंबर का पेपर है तो अच्छे से आप लोग क्लियर तरीके से समझ गए होंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको benefits only given in the, यहाँ पे दे रखा है प्रोडक्शन ऑफ ओरिजिनल सर्टिफिकेट, मतलब आपको वो सारे चीज़ें चेक की जाएंगी, जो भी आपको पता है कि एनसीसी के सर्टिफिकेट्स होते हैं वो तब चेक किए जाएंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं at the time of document verification means आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उसके लिए आप लोग सारी चीज़ें वहाँ पे मांगी जाएंगी, आपको दिखानी भी होंगी, ठीक है भाई। वेटेज ऑफ एडिशनल मार्क्स आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। उस और कुछ यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे दे रखा है, the weightage additional mark will be given condition process degree, यानी कि अगर आपने कुछ भी कर रखा है डिप्लोमा या जो भी आपने कर रखा है राष्ट्रीय रक्षा यूनिवर्सिटी इस तरीके से यहाँ पे दे रखा है, तो उसमें भी आपका डिस्टेशन आता है तो आपको पाँच परसेंट छूट दी जाती है, फर्स्ट क्लास पे फोर परसेंट, तो इस तरीके से क्लास वाइज भी यहाँ पे आपको छूट भी दी गई है। तो इसमें काफ़ी बेनिफिट्स हैं, अगर आप अच्छे पढ़ने में हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा नंबर भी दिए जाएंगे। मेनली बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, तो एप्लीकेशन फ़ीस जो रहेगी वो आपकी हंड्रेड रुपीज़ रहेगी, इसमें सौ रुपये आपको पेमेंट जो है पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है भाई। केवल हंड्रेड रुपीज़ पेमेंट करना पड़ेगा केवल मेल कैंडिडेट के लिए। और मेल कैंडिडेट के लिए किन कैटेगरी के लिए, एक तो you are, you are का मतलब जनरल कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी और आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, ठीक है। अगर आप लोग इन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और मेल कैंडिडेट हैं आप, तभी कैंडिडेट को आपको एप्लीकेशन फ़ीस का पेमेंट करना पड़ेगा, कितना, हंड्रेड रुपीज़। बाकी मान लो अगर आप लोग एससी से या एसटी से हैं तो भी आपको कोई पेमेंट नहीं करना, चाहे मेल है या फीमेल, किसी को कोई पेमेंट नहीं करना, ठीक है। और जो भी कैंडिडेट फीमेल हैं और आप किसी भी कैटेगरी से हैं, मतलब फीमेल हैं, कुल मिला के आप ऑल फीमेल, जितनी भी फीमेल हैं किसी भी कैटेगरी से अगर आप लोग हैं तो आपको कोई भी पेमेंट करने की कोई जरूरत नहीं है, इसमें जीरो रुपीज़ में आपका फॉर्म भर जाएगा, ठीक है भाई। अगर आप लोग खुद फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको बता दूंगा कैसे फॉर्म अप्लाई करना है, उसके लिए वीडियो थोड़ी देर में आ जाएगा, आप सभी टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे क्लियर तरीके से दे रखा है पेमेंट आप लोग उसी डेट से कर लीजिएगा जो आपकी लास्ट डेट दे रखी है। करेक्शन करेक्शन की डेट मैंने आप सभी को बता दी है, तीन अक्टूबर से लेकर चार अक्टूबर तक आप करेक्शन कर सकते हो अगर किसी भी तरह की फॉर्म में दिक्कत हो तो। मैं आपको बताना चाहूँगा कोई भी दिक्कत हो तो आप, मैं बेटर बेटर ऑप्शन है कि आप जब फॉर्म भरें तो अच्छे से ही करें, कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। इस तरीके से आपको फॉर्म भरें। ये सेंटर्स हैं जो कि आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, एग्जाम सेंटर्स जो कि आपके रीजन वाइज आपको पता चल जाएगी, जो कि आपके सेंटर आपको नज़दीक दिखाई दे, यूपी बिहार में आपको ये सेंटर मिलेंगे, तो जो भी सेंटर आपको नज़दीक दिखता है आपके पास में उसी सेंटर के अकॉर्डिंग आप लोग डाल सकते हैं, ठीक है भाई।
बाकी आप लोगों को पता है कि जॉब लोकेशन तो दिल्ली है तो दिल्ली पुलिस में है तो दिल्ली में ही रहेगी, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आप अपने सेंटर कहीं भी डाल सकते हो, ठीक है भाई। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन के बारे में बात करें तो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि दोनों लैंग्वेज में रहते हैं, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। टोटल क्वेश्चन की बात करें हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे हंड्रेड मार्क्स के, मीन्स सौ क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, सौ नंबर के पेपर रहेंगे। बात सौ क्वेश्चन, ठीक है। बात करते हैं देखिए आपके जनरल नॉलेज और जनरल करंट अफेयर के बारे में बात करें तो आपके करंट अफेयर और जनरल नॉलेज से आपके फिफ्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि फिफ्टी मार्क्स के रहने वाले हैं। रीजनिंग के बारे में बात करें तो रीजनिंग से आपके पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के रहेंगे। न्यूमेरिकल एबिलिटी के बारे में बात करें पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पंद्रह नंबर के रहेंगे। बात करते हैं कंप्यूटर, देखिए computer fundamental, M S Word और एम एस एक्सेल और आपका communication internet, W W W and web web आपका ब्राउजर जो भी है और ई टी सी से रिलेटेड आपके टेन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि टेन नंबर्स के रहेंगे, ठीक है। आप लोग अच्छे से जानते हैं कि टोटल कितने क्वेश्चन हो गए, सौ क्वेश्चन हो गए और आपके कितने सौ नंबर का ही आपका पेपर होगा, ठीक है भाई। बात करते हैं टाइमिंग आपके लिए, आपको पता है यहाँ पे नाइन्टी मिनट्स का आपको क्लियर तरीके से टाइमिंग दिखा रखा है, ये अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है भाई। नब्बे मिनट का आपको टाइमिंग यहाँ पे दिया गया है और देख सकते हैं जीरो पॉइंट टू फाइव की आपको इसमें नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे रखी गई है, ठीक है भाई। जीरो पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग है। कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जाम होने वाला है, देख सकते हैं आप लोग इस लाइन को पढ़ के, ठीक है। कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जाम होगा यहाँ पे और हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आप सभी का एग्जाम होगा, ठीक है भाई। बात करते हैं आंसर की आने के बाद इस चीज़ को आप लोग छोड़ दीजिएगा। बाकी सिलेबस आप लोग अगर चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, general knowledge and current affairs का, रीजनिंग का सिलेबस आप लोगों को यहाँ स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। न्यूमेरिकल एबिलिटी का सिलेबस आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, या फिर मैं आपको डिटेल में इसका एक्सप्लेनेशन दे दूंगा अगली वीडियो में। बात करते हैं देखिए आपको कंप्यूटर का सिलेबस भी आप लोग इसमें यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है भाई। तो मैंने इसके बारे में कंप्लीट डिटेल बता दिया है। अब बात करते हैं फिजिकल जो एंड्योरेंस टेस्ट होता है उसके लिए मेल और फीमेल के लिए क्या इसके लिए यानी कि क्या ज़रूरत पड़ेगी, वो चीज़ें हम बात करते हैं फिजिकल के लिए, ठीक है। बात करते हैं देखिए आपके रेस के बारे में, तो आपकी 1600 मीटर की आपकी रेस होने वाली है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आपकी थर्टी तक एज है, छः मिनट में आपको कंप्लीट करनी है। जो बाकी जो, जब सभी कैंडिडेट के लिए पच्चीस तक एज मान लो, तो जनरल जो भी कैंडिडेट हैं उनको छः मिनट में ही कंप्लीट करनी है, ठीक है। और जो मान लो एक्स सर्विस मैन कैंडिडेट हैं, पीडब्ल्यूडी हैं, सॉरी हाँ मतलब जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं उनके लिए यहाँ पे एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा। तीस से चालीस साल एज है तो आपकी सात मिनट दिए जाएंगे और चालीस साल से प्लस है तो आपको आठ मिनट टाइम दिया जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे दे रखा है। लेकिन बाकी जो भी कैंडिडेट अठारह से लेकर पच्चीस साल तक के या तीस साल तक के कैंडिडेट है उनको छः मिनट में ही आपको रनिंग अपनी कंप्लीट करनी है, रेस जो है, ठीक है, सोलह सौ मीटर की। अब बात करते हैं लॉन्ग जंप, इसमें आपका सोलह चौदह फुट होने वाला है, जो कि आप लोग जानते हैं नॉर्मल कैंडिडेट के लिए। और बात करें हाई जंप के लिए तो तीन फुट आपका नौ इंच आपका जो है आपका हाई जंप होगा, ठीक है। इस तरीके से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। बात करते हैं ये चीज़ें आपकी देखिए पास तो करनी पड़ेंगे, यहाँ पे इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा। क्लियर तरीके से यहाँ पे दे रखा है क्लियर यानी थ्री चांस, यानी कि इसमें आपको तीन चांस जो है आपको दिए जाएंगे, लेकिन आपको क्वालिफाई ही करना पड़ेगा, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है भाई। बात करते हैं देखिए standard of medical measurement test male candidate के लिए, तो बात करते हैं हाइट के बारे में, तो 170 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए सभी कैंडिडेट की, ठीक है। चाहे आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं, एससी से, सॉरी जो कैंडिडेट एससी से, ओबीसी से और ईडब्ल्यूएस और जनरल से बिलोंग करते हैं उनके लिए सत्तर एक सौ सत्तर सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। और जो भी कैंडिडेट मान लो हिल एरिया से बिलोंग करते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मराठा, डोगरा, कुमाऊं, गोरखा और जो आपके गढ़वाली वगैरह से मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, असम, यानी नॉर्थ ईस्ट में जो भी हैं और मतलब जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख जो भी यहाँ से बिलोंग करते हैं उनके लिए यहाँ पे पाँच परसेंट की छूट दी गई है, जो कि आप लोग देख सकते हैं पाँच सेंटीमीटर, सॉरी, ठीक है, पाँच सेंटीमीटर के यहाँ पे आपको छूट दी गई है हाइट में। बात करते हैं अगर कोई भी कैंडिडेट मान लो एस टी कैटेगरी से बिलोंग करता है तो आपको पाँच सेंटीमीटर की छूट दी जाएगी इसमें, केवल एस टी कैटेगरी वालों के लिए, ठीक है, एस सी वालों के लिए नहीं, केवल एस टी कैटेगरी वालों के लिए, ठीक है भाई। बात करते हैं जो कैंडिडेट दिल्ली पुलिस के यानी कि उनके पिताजी दिल्ली पुलिस में हैं, यानी कि आप लोग देख सकते हैं स्टाफ में जो भी हैं, यानी एमटीएस में या फिर दिल्ली पुलिस में पर्सनल कोई भी उनके पिताजी या फैमिली में कोई मेंबर्स हैं, तभी आपको पाँच परसेंट की यहाँ पे यानी कि सॉरी पाँच सेंटीमीटर की इसमें छूट दी जाएगी। बात करते हैं चेस्ट के बारे में, तो आपका इक्यासी सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए, चार सेंटीमीटर का इसमें एक्सपेंशन मांगा गया है। मिनिमम चेस्ट के बारे में बात करें, इक्यासी आपका बिना फुलाई होना चाहिए, फुलाने के बाद आपका पिचासी सेंटीमीटर चेस्ट हो जाना चाहिए, ठीक है। हिल एरिया से बिलोंग करते हैं उनके लिए यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर, एसटी कैटेगरी के लिए पाँच सेंटीमीटर, जो भी आपको लोग देख सकते हैं दिल्ली पुलिस के लिए पाँच सेंटीमीटर की यहाँ पे छूट दी गई है। अब बात करते हैं फीमेल कैंडिडेट के लिए जो आपकी रनिंग कितनी होनी चाहिए, फिजिकल क्राइटेरिया कितना होना चाहिए। बात करते हैं सभी कैंडिडेट के लिए, नॉर्मल जो भी कैंडिडेट है उनको सोलह सौ मीटर की रनिंग कंप्लीट करनी है फीमेल कैंडिडेट के लिए आठ मिनट में, ठीक है। और जो आपको लॉन्ग जंप करनी होगी वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दस फीट करनी है और हाई जंप जो करनी है आपको तीन फुट करनी है, ठीक है भाई। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है और जो इन, इस एरिया से इन इस एज में आते हैं वो आप लोग इस लाइन पे देख सकते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं, ये सारी चीज़ें आपको क्वालिफाइंग नेचर है, इसको पास करना कंपलसरी होगा, इसमें आपको तीन चांस दिए जाएंगे सभी चीज़ों में, ठीक है। आगे बात करते हैं standard of physical measurement for female candidate, ठीक है। हाइट के बारे में बात करते हैं, एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए फीमेल कैंडिडेट की, और जो कैंडिडेट इन एरिया से बिलोंग करते हैं उनके लिए यहाँ पे आपको दो सेंटीमीटर की छूट दी जाएगी, जो भी कैंडिडेट इन एरिया से बिलोंग करते हैं, ठीक है। और जो भी कैंडिडेट बात करते हैं एससी या एसटी कैटेगरी से कोई भी कैंडिडेट हैं और जो फीमेल कैटेगरी से हैं, ठीक है, दो सेंटीमीटर फॉर एससी या एसटी, इसमें आपको केवल एससी और एसटी दोनों को यहाँ पे दिया गया है, लेकिन मेल के लिए ऐसा नहीं दिया गया, मेल के लिए तो केवल एसटी के लिए छूट दी गई है। लेकिन यहाँ पे इस बार आपको ऑप्शन है यहाँ पे कि अगर आप लोग फीमेल कैंडिडेट हैं और आप लोग एससी से बिलोंग करते हैं या फिर एसटी से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पे आपको दो सेंटीमीटर की हाइट में छूट दी गई दी गई है, ठीक है। और अगर आप लोग दिल्ली पुलिस में M T S M T S में आपके पिताजी हैं या कोई भी हैं, या फिर आपका Delhi Police Constable या एम टी एस में कुछ में भी हैं, तो आपको पाँच सेंटीमीटर की छूट भी दी जाएगी इसमें। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से क्राइटेरिया फिजिकल का मैंने आप सभी को बता दिया है। मेडिकल के बारे में बता देता हूँ, सिक्स बाई ट्वेल्व यहाँ पे दे रखा है, विदाउट ग्लासेस आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। अच्छे से आप लोग इसको देख लीजिएगा, साइज जो भी है आप लोग वन बाई फोर इस तरीके से यहाँ पे दे रखा है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। एडमिशन मेडिकल सर्टिफिकेट इस चीज़ को आप लोग छोड़ दीजिएगा फिलहाल, ठीक है। इस चीज़ को आप लोग में आगे बात करते हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन देन आपका होने वाला है, आप लोगों को पता है फिजिकल होगा देन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या क्या चाहिए वो चीज़ आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, इन चीज़ों को साइड ही कर दीजिएगा फिलहाल के लिए तो अच्छा रहेगा, ठीक है।
बात करते हैं और तो यहाँ पे कुछ है भी नहीं है, बस आपको यहाँ पे दे रखा है जो भी कैटेगरी है, computer based examination consider Hindi English दोनों में होने वाला है, नॉर्मलाइजेशन आप सभी का होने वाला है जो आप लोग अच्छे से जानते होंगे, ठीक है। यहाँ पे दे रखा था candidate scoring below mention cut off normalised will be considered eligible for short listing for the next, यानी कि यहाँ पे दे रखा है इस तरीके से मार्क्स होने चाहिए, पर ऐसा कुछ भी नहीं है, कट ऑफ आप सभी का जो है बहुत ज़्यादा ही जाता है, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा। आगे देख लेते हैं और मेन मेन पॉइंट क्या है आप सभी अच्छे से जानते हैं। रिजोल्यूशन इस चीज़ को आप लोग छोड़ दीजिएगा, यहाँ पे आपका दे रखा है कुछ बहुत। इसमें पेज की बात करें तो इक्यावन पेज है भाई, अगर नोटिफिकेशन पढ़ोगे तो परेशान हो जाओगे, अच्छे से आप लोग अच्छे से जानते होंगे, ठीक है। यहाँ पे कंप्लीट जानकारी दी जाती है नोटिफिकेशन में, ए टू जेड इन्फॉर्मेशन दी जाती है। बाकी मैंने आपको सारी जानकारी इसमें इन्फॉर्म कर दी है। फोटो का मैं आपको बता देता हूँ, फोटो आप लोग जब अपलोड करें तो इस तरीके से फ़ोटो होना चाहिए, क्लियर तरीके से फ़ोटो, ठीक है। फ़ोटो आपका इस तरीके का होना चाहिए। अगर आप लोग इस तरीके का कैसे भी फ़ोटो आप लोग अपलोड करते हैं, ये जो फ़ोटो आपको दिखाई दे रहे हैं इनमें से आप कैसा भी फ़ोटो अगर आप लोग अपलोड करोगे तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। यानी कि आप लोग चश्मा पहन के नहीं अप्लाई करें, छोटा फ़ोटो नहीं होना चाहिए, निगाह सामने नहीं होनी चाहिए। ये फ़ोटो आपके अलाउड नहीं है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये जो फ़ोटो यहाँ पे आपको दिख रहे हैं इनमें से कोई भी फ़ोटो अलाउड नहीं है और आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। जब आप अपना फॉर्म भरें तो एक बार ध्यान रख लें कि आपको जो फॉर्म भर रहे हैं तो उस टाइम पे आपका जो फोटो है वो इस तरीके का दिखाई देना चाहिए, ठीक है। बस और कुछ भी नहीं है। यहाँ पे जो मेन मेन पॉइंट्स है मैंने आप सभी को बता दिए हैं। साठ कास्ट सर्टिफिकेट मैं आपको पहले बता देता हूँ, सेंट्रल गवर्नमेंट का चाहिए होता है, आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो इस बात से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। बस इतनी सी इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी के साथ में शेयर करने वाला था, मैंने सारी जानकारी आप सभी के साथ में शेयर कर दी है। आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जाकर कर सकते हैं। सारी जानकारी मैं अपने टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर देता हूँ, वीडियो बनाने से पहले आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। इस नोटिफिकेशन को जाके आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, ठीक है। टेलीग्राम का जाके आप लोग या फिर सर्च कर सकते हैं PRINCE EDUCATION POINT, तो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है भाई। मैंने आपको कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में आपको दे दी है। मेरे हिसाब से अब आपका कोई भी किसी भी तरह का कोई डाउट आपका होना नहीं चाहिए। फिर भी कोई डाउट या आप सभी का क्वेश्चन रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। और आप सभी के लिए अगर वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करें सभी दोस्तों में और कमेंट करके जो बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको सच में वीडियो हेल्पफुल लगी हो, अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल पाए। चलिए दोस्तों, बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।